हेलो फ्रेंद्स वेल्कम बैक टू मैं चैनल सुना सुपर प्लाइफ और आज मैं आपके साथ में श्याय करने वाले हूं गौरी आगमन कब होगा थी त्यारा वीडियो तो इस वीडियो को अन तक जरूरी देखेगा तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं जेश्ट गौरी पूजा या गौरी तीच व्रत एक प्रचलिक तीन दिन का त्योंहार है जोकि गनेश चर्तूर्थी के बीच में किया जाता है महराश्रा में मराटी महिलाएं गौरी पूजा का व्रत रट्थी हैं जोकि माता पारवती को समझपित होता है गौरी कुजा के दिन विवाहित महिलाएं माता पार्वती का अश्रवात प्राप्ट करने के लिए देवी की दो मूर्तियों की स्थापना करती हैं और फिर उनकी कुजा की जाती है गौरी माता को आभूशन और साड़ी पैना कर गनेश जी की मूर्तियों के पास में रखा जाता है और फिर उनकी कुजा की जाती है इस उत्सव के पहले दिन देवी गौरी का घर में स्वागत किया जाता है और इसे ही गौरी आहवान कहा जाता है दूसरे दिन मुख्य मूर्ति की पूजा की जाती है और तीसरे दिन इन्हें पानी में वसरजित कर दिया जाता है महाराश्रम में गौरी पूजा को बहुत ही शुब माना जाता है बहुत ही खास माना जाता है खास कर विवाहित जोणों के लिए इनकी अराधना करने से इनकी पूजा करने से घर में सुपसम्रती बनी रती है बहुत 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 है झाल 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 तो कैसा लगा मेरा कि आज का व्लॉग मुझे कॉमेंट करके ज़रू कताईएगा और प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए श्याय कीजिए शब्सक्राइब कर दीजी जल्दी से और बिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई झाल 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